नमस्कार दोस्तों, तिवारी क्लास इसमें आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम लोग मिरा बाई के एक प्रमुख पद महा गिरिधर आंगा आंगा नांच्यारी इस पद को समझ लेंगे, इसका सप्रसंग ब्याख्या को देख लेंगे तो पहले ये पद को देख लेते हैं महा गिरिधर आंगा आंगा नाच्यारी नाच नाच महा रसिकरी जावा प्रीत पुरातन जान्च्यारी स्याम प्रीत री बान घुंगरिया मोहन महारू सांचारी लोक लाज कुल रामर जादा जगमा नेकना राख्योरी प्रीतम पल छणना बिरारवा मिरा हरी रंग रांच्यारी अब इसका जो कुछ प्रमुक सब्द है उसके अर्थ को पहले हम लोग देख लेते हैं तो पहला जो है महा अर्थात मैं गिरधर अर्थात स्रीक्रिष्न उसी के आंगा माने आगे या सामने है ना तो सामने क्या है नांच्यारी नांच्यारी अर्थात क्या होता है यह नाच सब्द का है अर्थात क्या है मैं स्रीक्रिष्न के आगे या फिर स्रीक्रिष्न के मूर्ती के आगे क्या है मैं नाच्यारी नाच्यारी अर्थात अपने रशिक स्रीक्रिष्न को रिजाती हूं प्रीत पुरातन जांच्यारी अर्थात हमारा जो पुराना प्रेम है अर्थात जो जनम जनम का प्रेम है उसको मैं क्या करती हूँ जांचली हूँ है ना स्याम प्रीत री बांध घुंगरिया अर्थात स्याम स्रीकृष्ण को बोला जा रहा है प्रीत अर्थात प्रेम तो स्रीकृष्ण के प्रेम में मैं घुंगरो बांध कर मोहन महारो संचारी तो मैं घुंगरो बांध कर स्रीकृष्ण के मूर्ति के सामने नाश्ती हूँ क्योंकि ये जो मोहन है अर्था स्री कृष्ण है वही महरो मने मेरे का सच्चा मीत है लोक लाज कुल रा मर जादा अर्था ये लोक लाज हो गया या कुल की मर्यादा का बात है आप जानते हैं कि जो मिरावाई थे वोई क्या है राज घराने की थी ना तो अपना कूल का मरियादा भी होता है तो ये कहती है कि लोख लाज हो या कूल का मरियादा हो तो जग में नेक मनें एक मात्र है मन अर्थात अपने प्रितम को अर्थात स्रीकृष्ण को एक पल के लिए भी वो भूल नहीं पाती है मीरा हरी रंग रांचारी अर्थात मीरा अपने हरी के रंग में रंगी हुई है अर्थात स्रीकृष्ण के प्रेम में वो पूरी तरह समर्पित हो चुकी है तो ये हो गया इसका सामाइन अर्थ, अब इसको line by line इसका देख लेते हैं, तो पहले प्रसंग में हम लोग कह सकते हैं, कि मीरा ने इस पद में क्रिश्न के प्रती अपने सच्चे एकनिस्ट प्रेम का संकेत देते हुए कहा है, कि उस प्रेम के लिए उन्होंने सब कुछ, अर तो मीरा कहती है, कि मैंने अपने प्रियतम स्री कृष्न को रिजाने का संकल्प कर लिया है, मैं केवल उन्ही से प्रेम करती हूँ, उन्हें रिजाने के लिए मैं लोक मर्यादा, कूल की मर्यादा, सब त्याग कर, पैरों में घुंगरु बादम कर, उसके प्रतिमा के शुरू कर दिया है ताकि वो मेरी निर्त कला पर मुख्ध हो और मेरी प्रिती को अपनाए है वो भी मुझे उसी प्रकार प्रेम करने लगे जैसे मैं उन्हें प्रेम करती हूँ मुझे लगता है कि वो मेरी निर्त कला से प्रभावित होकर मुझे पर प्रसन भी हो गए हैं मेरा जन्म जन्म का पुराना प्रेम रंग ला रहा है मैं जल्द ही अपने प्रियतम को पालूंगी मैंने अपने पैरों में घुंगुरू बांध रखे हैं मेरा कृष्ण के प्रती प्रेम सच्चा है एक निस्ट है मैं अनन्य भाव से उन्हें प्रेम करती हूँ उसके अतिरिक्त मेरा कोई है ही नहीं सबसे नाता तोड़ लिया है वही मेरे सरवस्व हैं मेरे राज परिवार छोड़कर नगर के बाहर मंदिर में कृष्ण की मूर्थी के सामने नाचने में कि मैं लोक लाज कुल मर्यादा यस अपयस की भावना से उपर उठ चुकी हूँ मेरा तो केवल वही सावरिया है और मैं केवल उसी की परवाह करती हूँ मैं उसके ध्यान में इतनी डूबी हूई हूँ प्रेम में इतनी रंग गई हूँ कि अब किसी अन्य बात का न ध्यान आता है और ना किसी अन्य बात की चीनता ही होती है मैं उनके ध्यान में इतनी मगन हूँ कि वो एक पल को भी बिस्मृत नहीं होते सदा मेरे हृदय में बसे रहते हैं अब अगर विशेश का बात करें तो आप कह सकते हैं कि प्रेम की तनमयता एकागरता या फिर यह भी पॉ प्रेमा भक्ति का पद तो इस प्रकार आज का यही था सवप्रसंग व्याख्या अगले वीडियो में एक और व्याख्या लेकर आएंगे इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धेन्यवाद